हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Exam_टॉप के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, swd coaching 2024 के लिए एंट्रेंस एग्जाम हो चुका है, रिजल्ट आ चुका है। जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है उनके लिए काउंसलिंग तारीख आ चुकी है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आगे काउंसलिंग की तारीख यानी काउंसलिंग कब से होगी, कब से होगी आपकी काउंसलिंग, क्या क्या लेकर आपको जाना है, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे। इस बार कुछ नए डॉक्यूमेंट्स भी मांगे गए हैं तो वो हम समझेंगे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं। संपूर्ण जानकारी के लिए आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा देखें। वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की वीडियो आगे भी देखने को मिलती रहे। इस वीडियो में काउंसलिंग से संबंधित संपूर्ण जानकारी होगी और एक एक पॉइंट क्लियर किया जाएगा। क्या क्या नई गाइडलाइन की गई है आयोग की तरफ से, कौन कौन सी चीजें आपको लेकर जानी होगी, इन सभी बिंदुओं पर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो वीडियो आइए स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो को किस टॉपिक से स्टार्ट करेंगे वो आपकी काउंसलिंग की तारीख कब से है। तो आइए बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की तरफ। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, छत्रपति शाहू जी महाराज शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान भागीदारी भवन लखनऊ की तरफ से ये नोटिस जारी किया गया है, जिसमें IAS PCS प्रारंभिक परीक्षा 2024 के लिए कोचिंग सत्र में प्रवेशित काउंसलिंग सूचना है। अब आइए इसमें हम समझेंगे किस तरीके से काउंसलिंग कराई जाएगी। प्रवेश परीक्षा दिनांक 5 नवंबर 2023 के परिणाम को जारी कर दिया गया था, जिसके लिए जो योग्य उम्मीदवार थे उन सभी को काउंसलिंग के लिए बुलाया गया है। तो काउंसलिंग कार्यक्रम की अगर बात करें तो यहाँ पर तिथि देखिए स्पष्ट दी गई है कि आपकी जो काउंसलिंग है वो आपकी देखिए तिथि दी गई यहाँ पर, ये तिथि आप देखेंगे 18, 19 और 20 दिसंबर 2023 को काउंसलिंग कराई जाएगी। जो आपकी काउंसलिंग का समय होगा वो सुबह 11 बजे से लेकर शाम 3 बजे के बीच होगा। तो ये काउंसलिंग आपकी कराई जाएगी, ठीक है। आपको इसके लिए कहाँ पहुंचना है, आपको देखिए 11 बजे भागीदारी भवन गोमती नगर लखनऊ में उपस्थित होना होगा, ठीक। यहाँ पर स्पष्ट दिया गया है, आप एक बार चाहें तो पुनः देख सकते हैं। देखिए आपकी काउंसलिंग कहाँ कराई जाएगी, तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे <clears throat> ये करा के अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थी अपने समस्त मूल अभिलेख कोचिंग हेतु किए गए ऑनलाइन आवेदन पत्र की प्रति लेकर यहाँ पर पहुंचे। अब क्या क्या लेकर जाना है इसके लिए हम आगे बात करेंगे। तो देखिए जो भागीदारी भवन की जो कोचिंग की जो तैयारी कर रहे हैं लोग, यानी जो यहाँ पर काउंसलिंग कराने जाएंगे, ये देखिए जो नोटिस आया है ये अभी केवल केवल भागीदारी भवन लखनऊ वाले छात्रों के लिए ही आया है, ठीक है। इनकी कोचिंग भागीदारी भवन गोमती नगर लखनऊ में उपस्थित होना पड़ेगा उनको 11 बजे से। आइए थोड़ी और कुछ जानकारी देखिए क्या क्या दी गई है, इस पर भी आगे हम बात करेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं। देखिए अब यहाँ से हम बढ़ेंगे थोड़ा आगे। यहाँ देखिए काउंसलिंग कार्यक्रम के अनुसार मुख्य मेरिट सूची के छात्रों के दिनांक 18, 19 एवं 20, यहाँ पर देखिए तारीख दी है 18, 19, 20 दिसंबर 2023 तक उपस्थित न होने की दशा में उनका चयन स्थगित समझा जाएगा तथा मुख्य मेरिट सूची में बचे रिक्त स्थानों पर प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों को मेरिट के अनुसार प्रवेश पर बुलाया जाएगा। यानी इन्होंने कहा है कि अगर आप काउंसलिंग नहीं कराते हैं तो आपके स्थान पर जो कम रैंक वाले छात्र हैं, जैसे आप यहाँ देख पाएंगे दिया है मेरिट सूची में बचे हुए छात्रों को बुलाया जाएगा, यानी वेटिंग लिस्ट भी इसमें लगेगी।
आगे कह रहा है इसके लिए देखिए कि एक छात्र को केवल 2 बार कोचिंग का मौका दिया जाएगा। जैसे अगर आप 2024 में करते हैं कोचिंग तो 2025 के लिए भी आपको मौका मिलेगा, ठीक है। आगे देखिए काउंसलिंग से संबंधित अभिलेखों की बात करें यानी डॉक्यूमेंट्स की, यहाँ पर आप देखेंगे पॉइंट नंबर ये दिया गया है कि काउंसलिंग हेतु आवश्यक अभिलेख कौन कौन से हैं, आइए इनको भी समझेंगे। पहले अभिलेख की बात करें तो नंबर 1 पर आप नजर डालेंगे, ये कह रहा है नंबर 1 वाला यहाँ पर अभिलेख कि समस्त शैक्षणिक प्रमाण पत्र जिनमें हाई स्कूल, इंटर, स्नातक, परास्नातक के अंक पत्र प्रमाण लेकर आपको जाना है, यानी सबकी मार्कशीटें लेकर जानी होंगी। नंबर 2 पर आपके दिया गया है आय प्रमाण पत्र, अभ्यर्थी के माता पिता अभिभावक की अधिकतम आयु 6 लाख रुपए से अधिक न हो, इस हेतु समक्ष राजस्व अधिकारी यानी जो आपका तहसीलदार होगा, लेखपाल होगा, उसके द्वारा आपका होना चाहिए। 3 वर्ष से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए, ठीक है, अर्थात सितंबर 2020 से पुराना ना हो। अन्य पिछड़ा वर्ग के छात्रों को नॉन क्रीमी लेयर का प्रमाण पत्र अलग से बनवाना होगा, नॉन क्रीमी लेयर वाला प्रमाण पत्र अलग से बनवाना होगा, तो ये आपके लेखपाल ही बना देंगे, ठीक है। तो ये दो डॉक्यूमेंट्स हुए। तीसरा डॉक्यूमेंट्स हुआ समक्ष प्राधिकारी द्वारा जारी प्रमाण पत्र जाति, यानी आपको एक जाति प्रमाण पत्र बनवाना होगा, एक मूल निवास लगाना होगा। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर सबमिट करने होंगे। और देखिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको देने होंगे, आइए देखिए यहाँ पर 5 नंबर पर आप जाएंगे तो 5 नंबर पर आप देखेंगे यहाँ पर सरकारी चिकित्सक द्वारा विगत 1 माह में जारी स्वास्थ्य प्रमाण पत्र, यानी आपको अभी इसी महीने का नवीनतम स्वास्थ्य प्रमाण पत्र अपने गवर्नमेंट अस्पताल से बनवाना होगा। छठा नंबर दिया है कि राजपत्रित अधिकारी अथवा अंतिम विद्यालय, यहाँ से आपने ग्रेजुएशन, बीटेक, बीएड जो भी किया हो वहां से एक चरित्र प्रमाण पत्र आपको बनवाना होगा। यहाँ पर दिया नवीनतम चरित्र प्रमाण पत्र। अगला ऑप्शन है संयुक्त प्रवेश परीक्षा ऑनलाइन आवेदन पत्र की प्रति, यानी जब आपने इसके लिए आवेदन किया था तो जो हार्ड कॉपी निकाल के दी जाती है वो आपको यहाँ सबमिट करनी होगी। आठवां पॉइंट है संयुक्त प्रवेश परीक्षा हेतु जारी प्रवेश पत्र, यानी जो आपका एडमिट कार्ड था वो भी आपको देना होगा। नौवां है कोविड वैक्सीनेशन प्रमाण पत्र, दोनों डोज, यानी आपने दोनों डोज कम से कम ली हो तो उसका आपको प्रमाण पत्र देना होगा। अगला आपका उपयुक्त समस्त अभिलेखों का स्व प्रमाण पत्र एक सेट देना होगा। जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उन सबको आप सेल्फ अटेस्टेड करके भी जमा करेंगे। यहाँ पर 11वां पॉइंट है 2 अदद पासपोर्ट साइज के फोटो देने होंगे आपको। अगला दिया 12वां कॉमन सली, यानी एक तरीके से आप मान के चलें कि जमानत राशि के रूप में आपको 2000 रुपये जमा करने होंगे, जो आपको 10 माह की कोचिंग के बाद आपको वापस कर दिए जाएंगे। अगला आपका 12वां उपयुक्त कोचिंग सत्र की अवधि 10 महीने के लिए होगी। अतः छात्र काउंसलिंग के समय अपने निजी प्रयोग हेतु निम्न सामग्री लेकर संस्थान में जाएंगे। अब देखिए क्या क्या लेकर आपको जाना है, इस पर भी आगे हम बात करेंगे। देखिए नंबर 1 पर दिया है दैनिक उपयोग हेतु, जैसे आप पैंट शर्ट यानी जो भी अपने वस्त्र पहनते हैं वो सभी आपको लेकर जाने हैं संस्थान में। दूसरी पॉइंट आपके दिया है कि एक जोड़ी काले जूते लेकर जाने हैं। अब इसके लिए दे दिया है, आप चाहें तो लेके जा सकते हैं, अगर नहीं जा सकते तब भी कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। तीसरा पॉइंट है यहाँ पर एक जोड़ी स्पोर्ट जूते, यानी जूते तो आप सर्दियों का मौसम है तो कम से कम 2 जोड़ी जूते तो रखेंगे, ठीक है, एक जोड़ी ब्लैक और एक जोड़ी स्पोर्ट वाले, जिन्हें आप रनिंग के लिए या घूमने के लिए या खेलने के लिए भी आप उनका प्रयोग कर सकते हैं। आगे पांचवा दिया है स्लीपर्स। अब स्लीपर्स में देखिए आपको क्या क्या लेके जाना है, स्लीपर्स यानी चप्पल। उसके बाद आपको देखिए नंबर 5 में रजाई, कंबल, यानी जो ओढ़ने वाले सामान होते हैं, रजाई लेके जा सकते हैं, कंबल लेके आपको जा सकते हैं। अब देखिए संस्थान आपको इसको क्या क्या देगी, बेड, गद्दा, ये सारी चीज आपको संस्थान द्वारा उपलब्ध कराई जाएंगी। यानी आपको केवल ओढ़ने के लिए कोई भी एक सामान लेके जाना है, चाहे आप कंबल या रजाई या चादर लेके जा सकते हैं। यहाँ देखिए नोट पॉइंट में दिया, संस्थान में काउंसलिंग के उपरांत प्रवेश लेने वाले छात्रों को सामान आदि लाने के लिए घर जाने की अनुमति नहीं होगी। यानी आप 18, 19 और 20 तारीख को जब आप काउंसलिंग कराएंगे तो आपको घर जाने की अनुमति नहीं होगी, आप अपना सामान अभी लेकर जाएं। आगे देखिए बढ़ेंगे और कुछ पॉइंट दिए गए, आइए इनको भी देखते हैं। यहाँ दिया गया देखिए अगला पॉइंट 3, भागीदारी भवन लखनऊ कार्यक्रम के समय अभिभावकों के रहने खाने पीने की व्यवस्था नहीं है। यानी काउंसलिंग के कार्यक्रम के समय अगर आप चाहते हैं कि आपके माता पिता आपके साथ जाएं और आप सोचें कि उनको खाने पीने की वहां पर व्यवस्था की जाएगी, तो उनके खाने पीने की नहीं होगी, केवल केवल छात्रों के खाने पीने की रहने की सुविधा यहाँ पर उपलब्ध रहेगी। चयनित छात्रों से अपेक्षा है कि काउंसलिंग कार्यक्रम में अकेले उपस्थित हो, माता पिता अभिभावक को साथ न लाएं। ठीक है, अपरिहार्य स्थिति में केवल एक अभिभावक को संस्थान लाने की अनुमति रहेगी, जिनके रहने खाने पीने की व्यवस्था उन्हें स्वयं करनी होगी। यानी अगर कोई व्यक्ति ज्यादा ही वैसा है जो कभी नहीं लखनऊ गया या जिसे डर लगता है या फिर कोई भी समस्या है, तो अपने माता पिता में से किसी एक को लेकर जा सकता है, जिसके खाने पीने रहने की व्यवस्था उसे खुद करनी होगी, केवल छात्र को संस्थान में रहा जाएगा। चौथा प्रश्न है, प्रवेशित छात्र के लिए संस्थान में निःशुल्क मेस यानी खाने पीने की सुविधा उपलब्ध है। उन्हें प्रातःकालीन नाश्ता, दोपहर का भोजन और शामकालीन चाय एवं रात्रि भोजन दिया जाएगा। यानी चार आप देख सकते हैं, सुबह नाश्ता दिया जाएगा यहाँ पर, दोपहर को खाना दिया जाएगा, शाम को चाय दी जाएगी, फिर रात को खाना दिया जाएगा। मेनू के अनुसार उपलब्ध कराया जाएगा, यानी जैसा करो मेनू डिसाइड किया जाता है साप्ताहिक मेनू की अतिरिक्त किसी अन्य के भोजन की मांग स्वीकार नहीं की जाएगी। चूंकि संस्थान में छात्रों के लिए मेस सुविधा उपलब्ध है, अतः छात्रों से अपेक्षा की है कि वे अपने साथ हीटर, स्टोव, बर्तन आदि लेकर ना आए, यानी आपको ये सारी चीजें नहीं लेके जानी। अगला पॉइंट आप देखेंगे यहाँ पर दिया गया है पॉइंट नंबर 5। ठीक है, पॉइंट नंबर 5 है, ये कहता है पॉइंट नंबर 5 कि संस्थान पुस्तकालय में छात्रों के लिए सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी हेतु उच्च कोटि के पुस्तकें, मैगजीन, पत्रिका आदि उपलब्ध कराएगी। तथापि छात्र अपने साथ सुविधा अनुसार अपनी पुस्तकें, नोट्स, कॉपी, स्टेशनरी लेकर आ सकते हैं। यानी आपको ज्यादा किताबें लेके नहीं जानी, आप मेन मेन किताबें लेके जा सकते हैं, अन्य सारी किताबें आपको संस्थान देगी। छठा पॉइंट है कि संस्थान में प्रवेशित छात्रों को संस्थान की छात्र आचार संहिता का पूर्ण रूप से पालन करना होगा। आचार संहिता के विपरीत आचरण करने वाले अथवा किसी प्रकार की अनुशासनहीनता की स्थिति में संबंधित छात्र को संस्थान से निष्कासित भी किया जा सकता है। उसकी जो कौशन मनी जो दी गई यानी जमानत राशि एक तरीके से दी गई है वो आपकी जब्त कर ली जाएगी, वो आपको वापस नहीं की जाएगी, ठीक है, इसीलिए ये दिया जाता है। चलिए थोड़ा आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर कुछ और पॉइंट दिए गए। देखिए अगला पॉइंट आपका दिया 7वां कि 10 माह की कोचिंग सत्र की अवधि में एक छात्र को अधिकतम 15 दिनों का अवकाश दिया जाएगा, यानी 10 महीने में ज्यादा से ज्यादा आपको 10 छुट्टी दी जाएगी। छात्र अपनी आवश्यकता के अनुसार उक्त अवकाश का एक साथ अथवा हिस्से में ले सकता है, यानी आप चाहें तो 10 दिन की एक साथ ले सकते हैं या फिर आप बीच बीच में 10 बार छुट्टी ले सकते हैं। किसी भी घरेलू, धार्मिक अथवा वैवाहिक कार्यक्रम से संबंधित छात्र के माता पिता, अभिभावक के वार्ता या सहमति के उपरांत ही आपको अवकाश दिया जाएगा, ठीक है। किसी भी दशा में पूरे सत्र में 15 दिनों से अधिक का अवकाश स्वीकार नहीं किया जाएगा, यानी 15 दिन से ज्यादा आपको अवकाश नहीं मिलेगा। आठवां पॉइंट है, रविवार एवं अन्य अवकाश दिवस में छात्र संस्थान से अनुमति लेकर अपने स्थानीय अभिभावकों के घर जा सकता है, परंतु उन्हें अगले कार्य दिवस से कक्षाओं में उपस्थित होना पड़ेगा। यानी अगर आप संडे को छुट्टी रहती है ना संस्थान की, तो आप लखनऊ में अपने रिलेटिव्स से मिलने जा सकते हैं, घूमने जा सकते हैं, और उसी दिन संडे को शाम को आपको उपस्थित होना होगा या मंडे को सुबह 8 बजे तक आपको संस्थान में उपस्थित होना होगा। तो ये सारी चीजें यहाँ पर संस्थान की तरफ से दी गई हैं, तो आप इन सभी जो बिंदु हैं इनको आप पढ़ सकते हैं। ये मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर कर दूंगा, आप वहां से डाउनलोड करके पढ़ लेना, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए एक अलग से पॉइंट दिया गया है, यहाँ पर आप देखेंगे ये दिया है संयुक्त प्रवेश परीक्षा यानी 5/11/2023 के परिणाम के आधार पर ये कोचिंग सत्र में प्रवेश हेतु आवेदन पत्र, ये आपका आवेदन पत्र है, आप इसको पूरा अच्छे तरीके से फिल करेंगे, ठीक है। और ये आप फिल करने के बाद आप इसको संस्थान में जमा करेंगे, तो आप इसे देख सकते हैं, ठीक है। ये कोविड वैक्सीनेशन का ये पूरा चार्ट आप इसको प्रिंट करवा लें और इसको आप पूरी अच्छे तरीके से आप भर लें, ठीक है। या प्रिंट करवा लेना, मैं अपने टेलीग्राम पर डाउनलोड कर दूंगा, आप वहां से इसको भर लेना। ये पूरा आपको भरना होगा। यहाँ पर अपने हाई स्कूल के डॉक्यूमेंट्स वगैरह, इंटर, स्नातक, परास्नातक, जो भी चीज़ यहाँ पर मांगी गई है वो सारी आपको संलग्न करनी होगी, ठीक है। ये सारी चीज़ें दिए। देखिए कोचिंग संस्थान का नाम, जहाँ पर आप पूर्व में कोचिंग प्राप्त की है या कोचिंग कर चुके हैं, जो भी चीज़ें यहाँ पर दी गई वो सारी आपको फिल करनी होगी, ठीक है। तो ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। अगर कोई भी और अगर आपके मन में, दिमाग में या कोई भी डाउट चल रहा है तो आप कमेंट कीजिए, आपका रिप्लाई दिया जाएगा, ठीक है। ये पूरा यहाँ पर बायोडाटा दिया गया, तो आप इसको डाउनलोड करके पढ़ लेना। एक जानकारी थी, तो आप सभी जो भी लखनऊ में भागीदारी भवन में कोचिंग करना चाहते हैं उन सभी के लिए ये अच्छा मौका है कि आपकी काउंसलिंग की जो तिथि है वो आ चुकी है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं आपकी काउंसलिंग की जो तारीख है वो डिसाइड की गई है। और यहाँ पर केवल किसको काउंसलिंग के लिए बुलाया गया, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। इनमें जो काउंसलिंग कराई जा रही है वो संयुक्त प्रवेश परीक्षा 5 नंबर के आधार पर छत्रपति साहूजी महाराज शोध संस्थान प्रशिक्षण भागीदारी भवन लखनऊ में अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों को, केवल केवल लखनऊ के अभ्यर्थियों को, अन्य संस्थान के जो अभ्यर्थी हैं उनको अभी यहाँ पर नहीं बुलाया गया है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। अन्य संस्थान के अभ्यर्थी अभी घबराए नहीं, जैसे उनकी डेट आती है हम आपको बता देंगे। अभी केवल 18, 19, 20 को लखनऊ भागीदारी भवन के जो SC, OBC और ST के जो छात्र हैं, ये भी पॉइंट आप याद रखें। यहाँ पर OBC, SC और ST के छात्रों की केवल केवल मेल कैंडिडेट की ये लिस्ट आई है, तो मेल कैंडिडेट अपनी काउंसलिंग करा लें। Thank you, जय हिंद, जय भारत।